नहीं, इसमें तो हम होम जो यहाँ का गृह विभाग है उसका फेलियर देख रहे हैं और इसको रेक्टिफाई करने का अथॉरिटी उनके पास है और मेरे ख्याल से बहुत सीरियस कंसर्न है, क्योंकि प्रशासन से हर एक इंडिविजुअल का लाइफ लिंक्ड है।
झारखंड में प्रभार में चल रहा सरकारी अमला, किसी अनुमंडल में नहीं है डीएसपी की पोस्टिंग, तो कई प्रखंड और अंचल में खाली है बीडीओ सीओ के पद। एक तरफ झारखंड सरकार प्रशासनिक अलमों में बड़ा उलटफेर कर थोक भाव में अधिकारियों का तबादला कर राज्य में कानून व्यवस्था में सुधार का जुगत लगाती है, वहीं राज्य के कई ऐसे अनुमंडल हैं जहां डीएसपी जैसा महत्वपूर्ण पद भी खाली पड़ा है। और तो और बीडीओ सीओ जैसे अति महत्वपूर्ण और सीधे जनता से जुड़े रहने वाले अधिकारियों के पद भी खाली पड़े हैं। इस हालात में यह सवाल खड़ा हो रहा है कि सरकार जिन बड़े-बड़े लोक लुभावन वादों का घोषणा कर रही है, उसे सरजमी पर कौन उतारेगा। पलामू के कई प्रखंडों में बीडीओ सीओ के पद खाली हैं, तो हुसैनाबाद में अनुमंडल पुलिस अधिकारी का ही पद एक महीने से खाली पड़ा है। इस मामले में एनसीपी नेता सूर्या सिंह ने बताया कि लंबे समय से उनके क्षेत्र में तीन प्रखंड में बीडीओ की पोस्टिंग नहीं हुई है, अनुमंडल पुलिस अधिकारी का पद खाली है। आखिर सरकार ऐसा क्यों कर रही है, यह समझ से परे है। राज्य में अपराध बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी अनुमंडल पुलिस का एक महत्वपूर्ण खाली पद छोड़ दिया गया है। गरीब जनता अपनी शिकायत लेकर हर दिन अनुमंडल पुलिस कार्यालय पहुंच रही है, लेकिन वहां कोई मौजूद नहीं है जो उनकी फरियाद को सुने। इस मामले में कई बार उन्होंने संबंधित अधिकारी को ज्ञापन दिया, बावजूद किसी तरह की कोई पहल नहीं की गई है। सरकार की मंशा इससे साफ जाहिर होती है कि सरकार झारखंड की जनता को लेकर कितनी गंभीर है।
नहीं, इसमें तो हम होम जो यहाँ का गृह विभाग है उसका फेलियर देख रहे हैं और इसको रेक्टिफाई करने का अथॉरिटी उनके पास है और मेरे ख्याल से बहुत सीरियस कंसर्न है, क्योंकि प्रशासन से हर एक इंडिविजुअल का लाइफ लिंक्ड है। तो डिसिप्लिन तभी रहता है जब एक सिस्टम में फेथ रहे लोगों का, और सिस्टम में फेथ तभी रहता है जब लोगों को एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम दिखे। तो ये अनफॉर्चुनेट है, यही तो यह मैंने कभी सुना ही नहीं है, ना देखा है। अब जैसे कोरोना कैसे आ गया था किसी ने देखा नहीं था, वैसे ही हुसैनाबाद में भी ये चीज़ें हैं कि बस एक डीएसपी नहीं, सीओ बीडीओ एक महीने से लोग नहीं है, और ये अनप्रेसिडेंटेड, ये हुआ नहीं था कभी। आप सोचिए कि हम लोग तो बोल रहे हैं, लेकिन जो गरीब मतलब खर्च करके ब्लॉक आता है, चाहे पेट्रोल डाल करके या बस से, उसे वापस जाना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ पे पदाधिकारी नहीं बैठे हैं। तो आपको फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन उनको कितना बड़ा ये सेटबैक कर रहा है, कितने लोग इमोशनल डिप्रेशन में चले गए हैं। तो ये यही दिखाता है कि ये एक तरह से बिल्कुल फेलियर हो चुका है। और जब विपक्ष जो बोलता था कि क्या कहते हैं ट्रांसफ़र पोस्टिंग की सरकार, तो मुझे तो अब दिख रहा है एक महीने से आप किसका इंतज़ार कर रहे हैं कि पोस्टिंग अभी तक नहीं हुई है। और अगर लोग ऐसे पोस्टिंग कराएंगे अपना जिसको पता है मुझे कब जाना है कहाँ जाना है, तो वो जनता का सेवा क्या करेगा। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि गवर्नमेंट को कि ये अपना रेक्टिफाई करे एरर, क्योंकि ये जनता इससे बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है।